तो हेलो फ्रेंड्स, कैसे आप लोग? आपका स्वागत है हमारे इस चैनल पर। दोस्तों आज मैं सुबह INSTAGRAM ओपन किया तो मुझे बहुत सारे comment आ रहे थे, यार टिकटॉक तो गया, कोई ऐसी Indian application के बारे में बता जो टिकटॉक की तरह काम करती हो। तो दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा, आपको इंडिया में तो वैसे बहुत सारी एप्लीकेशन मिल जाएगी, लेकिन मैं आपको एक चीज़ बता दूं, इंडिया में अभी जो एप्लीकेशन लॉन्च हो रही है वह सिर्फ आपको और हमें बेवकूफ़ बनाने के लिए लॉन्च हो रही है। किसी एप्लीकेशन में कुछ भी नहीं है भाई, टिकटॉक का दो परसेंट भी नहीं है, ठीक है। जो दो परसेंट उसमें फीचर था ना, हंड्रेड परसेंट में से दो परसेंट जो इंडिया का एप्लीकेशन उसमें फीचर नहीं है। बट क्या करें, इंडिया का एप्लीकेशन है, हमें चाइना का बॉयकॉट करना है, तो भाई इंडिया के एप्लीकेशन को हमको यूज ही करना पड़ेगा। तो आज के इस वीडियो में आपको कुछ ऐसे Indian application के बारे में बताऊंगा जो टिकटॉक को टक्कर देने के लिए बनाया गया था। भाई अगर टिकटॉक होता ना तो इंडिया का एप्लीकेशन टक्कर नहीं दे पाता। बट आज मैं आपको चार ऐसे एप्लीकेशन के बारे में बताऊंगा। वैसे तो एप्लीकेशन बहुत सारी हैं, चार ऐसी एप्लीकेशन के बारे में बताऊंगा जिसमें आप अपने टिकटॉक की वीडियो को अपलोड कर सकती हैं। और हाँ, आप मुझे एक चीज़ comment करके बताना, बहुत से ऐसे लोग होंगे जिनका तो मतलब जो लोग टिकटॉक पे वीडियो बना के अपलोड कर रहे थे लेकिन अभी टिकटॉक ओपन नहीं हो रहा है, फाइनली उसको ब्लॉक कर दिया गया है। लेकिन अगर आपका वीडियो टिकटॉक पर अपलोड है, अगर आप उसको डाउनलोड करना चाहते हैं अपने मोबाइल में, तो आप मुझे comment सेक्शन में comment करके बता देना, आपका भाई बता देगा आपको किस तरह से टिकटॉक की वीडियो डाउनलोड करनी है। ओके, अगर आपका कोई पर्सनल वीडियो है, आपको लगता है कि मैं बहुत मेहनत करके बनाया हूं, वह वीडियो नहीं जानी चाहिए, तो आप मुझे comment सेक्शन में comment करके बताना, आपका भाई है, आपका मदद जरूर करेगा। और मैं आप लोगों से एक चीज़ कहना चाहता हूँ, आप लोग मुझे INSTAGRAM पर इतना सारा प्यार दे रहे हैं, इतना सारा सपोर्ट कर रहे हैं यार, उसके लिए दिल से thank you यार। और हाँ, जिन लोगों ने भाई मुझे INSTAGRAM पर फॉलो नहीं किया, फॉलो कर लेना। अगर आप हमसे बात करना चाहते हैं तो हम आपसे बातें भी कर लेंगे। बहुत से लोगों मैसेज पेंडिंग में है यार, यहाँ पर इंटरनेट का इतना बड़ा प्रॉब्लम गांव में चल रहा है, लेकिन क्या करें यार, गांव है, अपना घर है, तो एक्सेप्ट करना पड़ेगा। तो भाई बकवास बहुत सारा हो गया, चलिए वीडियो शुरू करते हैं और मैं आपको बता देता हूं कि वह कौन सी एप्लीकेशन है और उन एप्लीकेशन में आपके लिए परफेक्ट एप्लीकेशन कौन सी है, क्योंकि उन एप्लीकेशन में भी लोग चूतिया बना रहे हैं, ठीक है। बस इंडिया के नाम पे देखो, भारत सरकार ने तो कोई ऐसी एप्लीकेशन लॉन्च नहीं किया है कि भाई टिकटॉक के टक्कर में, ठीक है, टिकटॉक को बंद किया तो भारत सरकार ने कोई ऐसी एप्लीकेशन लॉन्च नहीं किया। हम में से, आप में से कोई ऐसा बंदा है, ठीक है, कई लोग ऐसे हैं जिनके पास पैसा, उन्होंने एप्लीकेशन को डेवलप किया है और उसमें बहुत सारी कमियां हैं यार, इतनी सारी कमियां हैं जो अभी Indian application आई है, tik kik, mitron, chingari, roposo, मतलब चलो मैं आपको दिखाता हूं यार, आप भी मतलब देखेंगे तो बोलेंगे क्या Indian application है। लेकिन दोस्तों उससे पहले मैं आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहता हूं, आपको एक छोटा सा काम करना है। सबसे पहले आपको इस वीडियो को like कर देना है, like करने के बाद में वीडियो को Share कर देना है, Share करके चैनल को Subscribe करके घंटी दबा के ऑल पे कर देना है। आपको इतना करना, उसके बाद में नीचे आना, comment सेक्शन में आपको एक प्यारा सा comment करना है हमारी इस वीडियो के बारे में, और आपको इन चारों एप्लीकेशन में कौन सी एप्लीकेशन बेस्ट लगती है comment सेक्शन में comment करके बताना। तो चलिए शुरू करते हैं।
ओके, तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि मैं चारों एप्लीकेशन को install करके रखा हूँ। वैसे एक दो एप्लीकेशन और है, लेकिन मुझे वह सारी एप्लीकेशन फालतू लगी।
लेकिन अभी जो ट्रेंडिंग में चल रही है उन एप्लीकेशन को मैं इंस्टॉल करके रखा हूँ। पहला है tik kik, दूसरा है chingari, तीसरा है roposo और चौथा है mitron, ठीक है। तो आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि इसमें से बेस्ट कौन है। जैसा कि आपको पता है कि टिकटॉक बंद हो गया है, तो अभी यह सारे डेवलपर, इन एप्लीकेशन के जो सारे डेवलपर सारे लोग काम करना स्टार्ट कर दिए हैं। अपने एप्लीकेशन में अच्छा अच्छा फिल्टर डालेंगे, एनिमेशन डालेंगे, ताकि लोग उनके एप्लीकेशन को यूज करें और उनका ज्यादा फायदा हो। तो देखते हैं कि आने वाले समय में इन एप्लीकेशन में से कौन सी एप्लीकेशन बेस्ट होती है, लेकिन अभी के समय में कौन सी एप्लीकेशन बेस्ट है मैं आपको बताता हूं। अगर मैं tik kik एप्लीकेशन की बात करूं तो यह लगभग 59 एमबी में है, 59 या ऐसा करके 60 एमबी में है। तो जैसे आप इसको ओपन करेंगे ना, अगर आप इसको ओपन करते हैं तो यहाँ पर लोडिंग शो करेगा, ठीक है। मैं लगभग 3-4 दिन से इन सारे एप्लीकेशन को इंस्टॉल करके रखा हूं, एक एक करके यूज कर रहा हूं, ठीक है। अभी आप देखना यहाँ पर लोडिंग शो कर रहा है, ठीक है। ये ऑटोमेटिक प्ले स्टोर में भेज देगा। फिर वहां पे क्या करना भाई, मुझे तो समझ में नहीं आता इस एप्लीकेशन का लफड़ा क्या है, तो हम थोड़ा सा वेट कर लेते हैं। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आ गया समथिंग रॉन्ग और ये ऑटोमेटिक हमें प्ले स्टोर में भेज देगा। तो भाई मुझे एक चीज समझ में नहीं आता, एप्लीकेशन को बना के क्या फायदा। यह लोग सिर्फ इंडिया के नाम पे 4.1 की रेटिंग लेके बैठा है। tik kik एप्लीकेशन ना 4.1 की रेटिंग लेके बैठा है। तो भाई मेरे समझ से इस समय, अगर मैं इस समय की बात करूं तो आपको tik kik एप्लीकेशन को इंस्टॉल नहीं करना चाहिए, यूज नहीं करना चाहिए, क्योंकि इसमें कुछ फीचर ही नहीं है। जैसे आप ओपन करेंगे लोडिंग शो करेगा, उसके बाद में आपको प्ले स्टोर पर ऑटोमेटिक भेज देगा। तो भाई मेरे हिसाब से इसको इंस्टॉल करके कोई फायदा नहीं है, ठीक है। तो जो पहली एप्लीकेशन है tik kik, मुझे बहुत फालतू लगी। अब अगर बात करें दूसरी एप्लीकेशन chingari की, तो भाई कल मैं न्यूज में देख रहा था chingari एप्लीकेशन आ गई है टिकटॉक को टक्कर देने, फलाने ढिमकाना, बहुत सारी बातें मैं सुना। तो ठीक है, इसको भी हम ट्राई करते हैं। तो जैसे आप इसको ओपन करेंगे, इसमें कुछ इंटरफेस है, जैसे वीडियो, समाचार, गेम। आपको यहाँ पर बहुत सारे वीडियो मिल जाएंगे। मेरा नेट थोड़ा स्लो, आप देख सकते हैं। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर बहुत सारा वीडियो आ चुका है। अगर आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपका प्रोफाइल यहाँ पर शो कर देगा, ठीक है, जो आपका प्रोफाइल है शो कर देगा। लेकिन जैसे आप इसको ओपन करेंगे, आपको अपने ईमेल आईडी से या तो फोन नंबर से लॉगिन कर लेना है। आप देख सकते हैं, मैं आपको दिखा देता हूं। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर कुछ वीडियो हैं, ठीक है। अगर आप अपना वीडियो अपलोड करना चाहते हैं तो आपको सिंपली यहाँ पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में आपको गैलरी पर क्लिक करके एक वीडियो को सेलेक्ट कर लेना है। तो चलिए मैं एक वीडियो सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मेरा एक वीडियो है, मैं इसको सेलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है, सेव। अब मैं आगे बढ़े पर क्लिक करता हूं। अब आप देख सकते हैं कि यहां पर हमको कुछ लिखना है, ठीक है। तो भाई डिस्क्रिप्शन है तो हमको कुछ लिखना ही पड़ेगा। अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पर हमारा वीडियो अपलोड होना शुरू हो चुका है, लेकिन यह वीडियो कब तक अपलोड होगा, कितने दिन तक अपलोड होगा, वो मुझे समझ में नहीं आता। कल से कल से लगभग मैं 6-7 वीडियो अपलोड कर चुका, लेकिन कोई भी वीडियो मेरे प्रोफाइल में शो नहीं कर रहा है, ठीक है। अगर आप को मैं दिखाऊं अपनी प्रोफाइल, तो आप देख सकते हैं यहाँ पर मेरी प्रोफाइल है, यहाँ पर मेरा पोस्ट, मेरी गैलरी, ड्रॉप, कहीं पर एक भी वीडियो शो नहीं कर रही है। दोस्तों आप डालते डालते परेशान हो जाएंगे, लेकिन यहाँ पर एक भी वीडियो पोस्ट नहीं होगी। तो भाई मुझे इसका जो मैटर है, जो इसका मतलब इंटरफेस है, समझ में नहीं आ रहा है। तो मुझे इस समय यह भी एप्लीकेशन बहुत फालतू लगी, तो इस एप्लीकेशन को हटा देते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं तीसरी एप्लीकेशन की, mitron की। तो चलिए मैं mitron एप्लीकेशन को ओपन कर लेता हूं। दोस्तों इस एप्लीकेशन का मुझे समझ में नहीं आता भाई। आप देख सकते हैं कि जैसे मैं ओपन किया, यहाँ पर आ गया भाई टिकटॉक स्टार का वीडियो, लेकिन अगर आप देखेंगे किसी दूसरे बंदे ने इसको अपलोड किया, लेकिन अगर आप यहां पर देखेंगे आप देख सकते हैं कि रुक जा भाई, यहां पर देखेंगे एक भी लाइक नहीं, जीरो लाइक है, लेकिन comment 404 comment. भाई मुझे यह समझ में नहीं आता, लाइक करने वाले जीरो लोग हैं और comment करने वाले 404 लोग, कैसे कैसे यार, मुझे समझ में नहीं आ रहा है। अगर आप यहाँ पर क्लिक करेंगे इनके प्रोफाइल पे, जो बंदा यह वीडियो अपलोड किया है, तो इसके प्रोफाइल में आपको यह वीडियो नहीं दिखेगी। आप देख सकते हैं यहाँ पर एक भी वीडियो शो नहीं कर रही है। अगर वीडियो शो करेगी तो किसी दूसरे का वीडियो शो करेगा, उस पर व्यू आपको बहुत सारा दिखेगा। तो भाई मुझे यह इसका यह चीज तो समझ में नहीं आ रहा है, कैसे क्या कर रहा है ये एप्लीकेशन। तो भाई मुझे यह एप्लीकेशन भी बहुत ही फालतू लगी। लेकिन मैं आपको बता दूं कि जैसे आप इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करके ओपन करेंगे, आपको अपने ईमेल आईडी से साइन अप करना है। अगर आप यहाँ पर क्लिक करके कोई वीडियो अपलोड करना चाहें तो आप कर सकते हैं, लेकिन जब आप वीडियो अपलोड करेंगे तो आपका वीडियो कितने दिन में अपलोड होगा कोई भरोसा नहीं है, अपलोड होगा कि नहीं। भाई मैं करते करते थक गया यार। तो यह भी एप्लीकेशन मुझे बहुत फालतू लगी, एकदम वाहियात लगी। अब दोस्तों बात करते हैं चौथी एप्लीकेशन roposo की। अगर मैं इसको ओपन करता हूं, ठीक है, जैसे आप इसको ओपन करेंगे आपको यहाँ पर बहुत सारा ऑप्शन मिल जाएगा। तो फिलहाल मैं इसको अभी इंस्टॉल किया इस मोबाइल में, लेकिन मैं एक दूसरे मोबाइल में कल इंस्टॉल करके रखा था। तो सबसे पहले आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है, फिर आपको नेक्स्ट करना है। तो जैसे आप क्लिक करेंगे आपके मोबाइल पर एक ओटीपी आएगा। आप देख सकते हैं कि ओटीपी आ चुका है। अब आपको कुछ इस तरह का एक ऑप्शन मिल जाएगा। तो आपको यहाँ पर पूरा नाम डालना है, A R V I Arvind डाल देता हूँ। आपकी उम्र कितनी है? आ, मेरी उम्र है 24 और आपको यहाँ पर जेंडर सेलेक्ट करना है, फिर आपको साइन अप पे क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे आप साइन अप हो जाएंगे। अब आप देख सकते हैं आपको यहाँ पर बहुत सारा फीचर मिल जाएगा। अगर दोस्तों मैं बात करूं चारों एप्लीकेशन में से सबसे बेस्ट एप्लीकेशन की, तो यह एप्लीकेशन इस समय सबसे बेस्ट, आप इस एप्लीकेशन को यूज कर सकते हैं। अगर आप इस एप्लीकेशन में कोई वीडियो अपलोड करेंगे, आप देख सकते हैं कि आपको यहाँ पर बहुत सारा ऑप्शन मिल जाएगा, ठीक है, लाइक का, गिफ्ट का, व्हाट्सएप का, डाउनलोड का, कोलैब का। अगर आप डुएट बनाना चाहते हैं तो आप डुएट भी बना सकते हैं, ठीक है। आपको नीचे बहुत सारे कैटेगरी मिल जाएंगे। अगर आप अपनी वीडियो डाउनलोड करना चाहते हैं तो आपको, सॉरी अपलोड करना चाहते हैं तो आपको सिंपली कैमरे पे क्लिक करना है और यहाँ पर क्लिक करके आपको अलाउ करना है। अलाउ करने के बाद में आपको यहाँ से नीचे से आपको नीचे बहुत सारे ऑप्शन मिल जाएंगे, तो आपको एल्बम पर क्लिक करके अपनी वीडियो सेलेक्ट कर लेनी है। तो चलिए मैं आपको करके दिखा देता हूँ एक वीडियो अपनी, ठीक है।
आप देख सकते हैं कि वीडियो हो गया। अब दोस्तों अगर आप इसमें इफेक्ट लगाना चाहते हैं तो आप यहाँ से कमाल कमाल के इफेक्ट भी लगा सकते हैं। मैं आपको दिखा देता हूँ इफेक्ट लगा के। दोस्तों ये एप्लीकेशन फिलहाल अभी के समय में मुझे सबसे अच्छी लगी, ठीक है। मैं आपको इफेक्ट लगा के दिखा देता हूँ, ठीक है। बस आपको क्लिक करके रखना है, आपका इफेक्ट लग जाएगा। आप देख सकते हैं कि थोड़ा थोड़ा आपको कलर दिख रहा होगा, बस आपको क्लिक करके रखना है और आपका इफेक्ट लग जाएगा, ठीक है। तो अब चलिए मैं आपको दिखाता हूं शुरू से। तो आप देख सकते हैं कि एक सिंपल सी वीडियो थी, ठीक है। आप देख सकते हैं कलर में हो गया। अब यहाँ पर कुछ चमकेगा, ब्लर इफेक्ट, ठीक है। तो दोस्तों इस तरह से आप इफेक्ट लगा के मतलब आपको यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन मिल जाएंगे। अब आपको पूरा हुआ पर क्लिक करना है, ठीक है। अब आपको यहाँ पर स्टिकर मिल जाएंगे, गाना मिल जाएगा, मैजिक ड्रॉ मिल जाएगा, ठीक है। अगर आप इसमें कुछ मैजिक ड्रॉ करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से आप कर सकते हैं। करने के बाद में आपको सिंपली यहाँ पर क्लिक करके अपने वीडियो को अपलोड कर देना है। आपको अपने वीडियो का यहाँ पर नाम लिख देना, जो भी आप लिखना चाहते हैं, ठीक है। फिर आपको पोस्ट पर क्लिक करना है। जैसे आप पोस्ट पर क्लिक करेंगे, अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पर वीडियो अपलोड होना शुरू हो चुका है। आप देख सकते हैं कि दो परसेंट, तीन परसेंट, इसी तरह से यह वीडियो हंड्रेड परसेंट हो जाएगा। उसके बाद में आपके प्रोफाइल में दिखना स्टार्ट हो जाएगा। तो फिलहाल दोस्तों अगर मैं अभी की बात करूं तो यह एप्लीकेशन मुझे सबसे अच्छी लगी, बाकी सारी एप्लीकेशन बहुत फालतू लगी, एकदम फालतू लगी। इस एप्लीकेशन में आपको बहुत सारे फीचर मिल जाएंगे नीचे की साइड में, ठीक है। अगर आप अपने प्रोफाइल पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ से देख सकते हैं आपने कितना पोस्ट बनाया। अगर आप अपने नाम को एडिट करना चाहते हैं, डीपी चेंज करना चाहते हैं तो आप यहाँ से कर सकते हैं, आपको बहुत सारा ऑप्शन मिल जाएगा, ठीक है। तो फिलहाल आप मुझे comment करके बताना आपको किस एप्लीकेशन के ऊपर पूरा क्लियर वीडियो चाहिए। अगर आप बोलेंगे तो मैं कंफर्म वीडियो बना दूंगा, आपको कैसे यूज करना है, कैसे क्या करना है।
तो फ्रेंड्स उम्मीद करता हूं कि आपको यह video pasand आई होगी। अगर आपको यह video pasand आती है तो प्लीज़ यार अभी कभी इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और आप इस वीडियो को Share कर दीजिए। और आप मुझे एक चीज़ comment सेक्शन में comment करके बताना आपको यह वीडियो कैसी लगी और आपको इन चारों एप्लीकेशन में कौन सबसे एप्लीकेशन वाहियात लगी और कौन एप्लीकेशन आपको अभी के समय में वेस्ट लगी, ठीक है। आने वाले समय में अपडेट हो जाएगा इन एप्लीकेशन में, सारे के सारे एप्लीकेशन में अभी काम चालू हो गया, क्योंकि भाई टिकटॉक बंद हो गया है तो सारे लोग सोच रहे होंगे कि मेरा फायदा हो जाए, मैं अच्छी एप्लीकेशन को डेवलप कर लूँ, एप्लीकेशन में बहुत सारा फिल्टर डाल दूँ, बहुत सारे एनिमेशन डाल दूँ कि जो मेरा एप्लीकेशन है लोग यूज करें। तो काम तो शुरू हो गया है, देखते हैं भाई कौन सी एप्लीकेशन नंबर वन पे आती है। लेकिन अभी के समय में कौन सी एप्लीकेशन नंबर वन पे है comment सेक्शन में comment करके बताना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।